यह सु समाचार जिसका अंग्रेजी शीर्षक बी सर्टेन आफ गॉड तथा हिंदी शीर्षक परमेश्वर के प्रती आश्वस्त होना है इसे बीस्वी शताबदी के भोश्य दख्ता वह हमारे प्यारे भाई विलियम मेरियन ब्रहनम ने 25 जनवरी 1969 को ब्रहनम टेबर निकल ज संद्युक्त राज अमरीका में परचार किया था अब हम पहला राजा सत्रमाद ध्याए पहले पस्ते सोला पत तक पढ़ेंगे जायू लिखा है और तिश्बी एलिया जो गिलाद के परदेसियों में से था उसने आहाब से कहा इसराइल का परमेशर यहुआ जिसके सम्मुक मैं उपस्तित रहता हूं उसके जीवन की शपत इन बर्षों में मेरे बिना कहें ना तो मेह बरसेगा और ना ओस पढ़ेगी तब यहुआ का यह वचन उसके पास पहुचा यहां से चलकर पूरफ और मुक करके करीट नाम नाले में छिपजा जो की जर्दन के सामने है और उसी नाले का पानी तू पिया कर और मैंने कवों को आग्या दी है कि वे तुझे वहां खिलाएं अते यहुआ का यह वचन मान कर वो चला और यर्दन के सामने के करीट नाम नाले में जाकर छिप रहा और सवेरे वसांज को कवे उसके पास रोटी और मास लाया करते थे और वे नाले का पानी पिया करता था कुछ दुनों के बाद उस देश में वर्शा ना होने के कारण नाला सूख गया तब यहवा का ये वचन उसके पास पहुँचा कि सारपत नगर में जाकर वही रहे सुन मैंने वहां की एक विद्वा को तेरे खिलाने की आग्या दी है सो वहां से चल दिया और सारपत को गया नगर के फाटक के पास पहुचकर उसने क्या देखा कि एक विद्वा लकडी बीन रही है उसको बलाकर उसने कहा किसी पात्र में मेरे पीने को थोड़ा पानी लिया जब वो लेने जा रही थी तो उसने उसे पकार के कहा अपने हाथ में एक टुकड़ा रूटी भी मेरे पास लेतिया and she said as the Lord thy God liveth I have not a cake but a handful of meal in a barrel and a little oil in a cruise उसने कहा तेरे परमेशर यहवा के जीवन की शपत मेरे पास एक भी रोटी नहीं है केवल घड़े में मुठी भर मैदा और कुप्पी में थोड़ा सा स्पेल है and behold I am gathering two sticks that I may go in and dress it for me and for my son that we may eat it and die और मैं दो एक लकड़ी बीन कर लिये जाती हूं कि अपने और अपने बेटे के लिए उसे पकाऊं और उसे हम खाएं फिर मर जाएं एलिया ने उससे कहा मत डर जाकर अपनी बात के अनुसार कर but make me thereof a little cake first and bring it to me and after make for thee and I son परंतु पहले मेरे लिए एक रूटी एक छोटी सी रूटी बना कर मेरे पास लेया फिर इसके बाद अपने और अपने बेटे के लिए बनाना क्योंकि इस्राइल का पर्मेश्वर यहुआ यूं कहता है कि जब तक यहुआ भूमी पर मेहना बरसाएगा तब तक ना तो उस घड़े का मैदा चुकेगा और ना उस कुप्पी का तेल घटेगा तब वो चली गई और एलिया के वचन के अनुसार किया तब से वह और इस्री और उसका घराना बहुत दिन तक खाते रहे यहुआ के उस बचन के अनुसार जो उसने अलिया के द्वारा कहा था ना तो उस घड़े का मैदा चुका और ना उस कुप्पी का तेल घट गया बाहर जाने से पहले आज की सुभा बाचीत के लिए मैंने इस वचन में से एक विशे चुना है परमेश्वर के प्रती आश्वस्त होना अब हे परमेश्वर प्रभू अपने वचन को आशिशित कीजिए जबकि वो लोगों तक पहुंचता है वोने दीजिए कि पवित्तरात्मा हमारे मस्तर्शक वाविचारों को अपने नियंस्तरण में ले वे हमें उसको ग्रण करने के लिए तयार करे क्योंकि हमने उसे अपने मद्ध में बुलाया है क्योंकि हम प्रबु के भवन में औरों को देखने या स्वाइम को दिखाने के लिए नहीं आते वरन आपके बारे में जानने आपके सब्भाव को पहचानने आपके तरीकों वा मकसद को समझने के लिए हम आते हैं ताकि हम अपने जीवन में आने वाली समस्याओं को एक निश्चिंतता के साथ और परमेश्वर के प्रती पूरी तरह से आश्वस्त होकर सहने को तयार रहें प्रबु इस प्रातना को ग्रण कीजिए इसे हम येशु के नाम में मांगते हैं आमीन वो सुबा बड़ी भयंकर रही होगी मौसम बहुत गरम और धूल भरा था और लोग सडकों पर हाप रहे थे और ऐसा लगता था मानो धर्ती जड़ जाने वाली है यह सब लोगों के चारेत्रिक पतन और पापों का दुश प्रभाव था आप देखिए कि उस समय अहाब इसराइल पर राज्यक कर रहा था और वो इसराइल के उपर राज्यक करने वालों में सबसे अधिक दुश्ट था अहाब की तरह का कोई और दुश्ट राजा नहीं हुआ है क्योंकि वह अच्छी शिक्षाप्राप एक जानवान मनुष्य था अते उसने अपने प्रतिय काम से परमेश्वर को नाराज करने में कोई कोर कसर उठा न रखी थी हालांकि उसके पास एक बड़ा सैनिक संतर था और लोग उसके राज्ये में काफी खुशाल थे लेकिन परमेश्वर को नाराज करके आप अधिक दिनों तक काम नहीं रह सकते और फिर उसने अपनी शादी के मामले में भी बजा इसके कि वो अपनी बरादरी में शादी करता उसने एक मूरती पूजक पापी इस तरी से विवा किया उसने इजबेल से शादी करी और वह विश्वासनी नहीं थी और एक विश्वासी को किसी भी इस्थिती में एक अविश्वासी से वहा कभी भी नहीं करना है बलकि विश्वासियों में ही शादी ब्याहा करना चाहिए लेकिन अहाब ने ये गलत काम किया था इसमें संदे नहीं की इजबेल एक सुन्दर इस्तिरी थी और अहाव उसकी वास्तिक दशा से बेखबर उसकी बाहरी सुन्दरता देखकर महुच हो गया था इसी तरह की गलती आज अनेक लोग कर जाते हैं और इसबेल अपने साथ उस देश में वहां के लोगों में मूर्ती पूजा लेकर आई और वहां के लोग सेवक याजक सभी उसकी मूर्ती पूजा के शिकार बन गए क्योंकि उन दिनों मूर्ती पूजा काफी प्रचलत थी आज हमारे देश की भी यही तस्वीर है हम प्रचलत मांगों के शिकार हो जाते हैं इसमें संदे नहीं कि मूर्ती पूजा को उस समय याजकों ने यही सोच कर सही माना था क्योंकि उनकी सरकार उन्हें इसकी आग्या दे रही थी लेकिन मैं इसकी परवाह नहीं करता कि सरकार किस के लिए सहमती देती है खास बात यह है कि परमेश्वर की सहमती किस में है और उस समय लोगों ने यही सोचा था कि वे यदि दुनिया की बातों में वा सुख समर्दी पाने में यदि पूरवा नुमान से कुछ करते हैं तो वह उचित ही है हो सकता है कि कोई मुझसे कहे कि भाई आपने जो अभी कहा है कि आज भी वैसी ही मूर्ती पूजकों की इस्थिती है तो आप जरा फिर से अपनी बात को जाच कर देखें हम भले ही आज स्वयम को मूर्ती पूजक न माने मगर हम है हमारा शासन इसकी अनुमती हमें देता है वा इसकी तश्दीक करता है लोग आज मूर्ती पूजक हैं क्योंकि वे बुतों की पूजा करते हैं कुछ लोगों के लिए फिल्म अभीनेता अभीनेत्री पूजा हे तू बुत बने हैं धंदौलत है और कुछ दूरदर्शन कलाकारों की पूजा करते हैं लेकिन आप जो कुछ भी परमिश्वर के बदले रखते हैं वे सब प्रतिमाए हैं चाहे वे कुछ भी क्यों नहों यहां तक कि वे शैतान जो हमारा विरोधी है वे इतना चतुर है कि वे चर्च को ही कभी कभी परमिश्वर के विरुद परतिमा या मूरद मना कर पेश कर डालता है हो सकता है आपके पास एक बड़ा गिरजा हो जिसकी उची बड़ी इमारत हो या वो एक बड़ा डिनामिनेशन हो और फिर उसके सदस्यों की एक बड़ी सबा हो लेकि आप अपने हिर्दे में परमिश्वर के सामने कोई दूसरा खुदा न बनाएं क्योंकि परमिश्वर के सम्मुख जो कुछ भी खड़ा होगा वह मूरत ही कहा जाएगा और ये लोग जानते थे कि वे अब उतने आत्मिक नहीं रह गए हैं जितने दूसरे राजाओं के शासन में थे फिर भी उन्होंने यही सोचा था कि वे एक धार्मिक देश के वासी हैं और उनके लिए कुछ भी करना उचित है और इसी तरह से सोचते हुए हम भी आज इस हालत को पहुंचे हैं कुछ महापूर मैं अपने एक परम मित्र से बात कर रहा था और इसने कहा भाई ब्रहनम आप सरवदाय सन्युक्त राज अमेरिका को इसकी कमियों घटियों को ही बारीकी से हरमेशा बताते रहते हैं उन्होंने ये भी कहा कि आप हमेशा इसके पापों का वर्णन करते और कहते हैं कि परमेश्वर इस देश को सजा देने जा रहा है मैंने कहा कि परमेश्वर को नियाई बने रहने के लिए ऐसा करना जरूरी है उन्होंने कहा मगर भाई ब्रणनों आप भूल जाते हैं कि इस देश की स्थापना वचन पर ही आधारत है और हमारे बाप दादे इस जगा पर आए थे और परमेश्वर ने हमें यह विरासत में दी है हमारा देश एक धार्मिक देश है मैंने जवाब दिया कि यह सब बातें सच हैं और किसी को क्या मालूम कि मैं किस परकार इस देश की सरहना करता हूं लेकिन मेरे भाई आप देखिये कि इसराइल भी परमेश्वर का चुनादेश था और उसने अपने भविश्य दखता और चुने लोग वहां भेजे परंतु परमेश्वर पाप को सहन नहीं कर सकता और उसने ऐसा किया कि इसराइल ने जो जो बोया था उसे वह सब काटना पड़ा और अगर उसने इसराइल के साथ ऐसा किया कि उसे अपना बोया काटना पड़ा तो वह हमें भी सब काटने को बात देखरेगा जो हम आज बो रहे हैं वे मनशों में कोई भेदभाव नहीं बरता हम ऐसी वैसी बातें इसलिए सोचते हैं क्यूंकि हम उन कामों पर निर्भर करते हैं जो हमारे बाप दादों ने किये थे या अपने गिर्जों के संसापकों के उन महान कामों को और बलिदानों को हम देखते हैं और उन पर निर्वर हैं जो उन्होंने परमेश्वर के लिए दिये थे यह सब अच्छा है हम उनके कामों की प्रशंसा करते हैं लेकिन उनके द्वारा हमें उद्दार नहीं मिल सकता उद्दार तो एक व्यक्ति का निजी मामला है जो उसके वा परमेश्वर के मद्ध है परमेश्वर के सामने हमें स्वैम उत्तर देना है और यह उत्तर हमारी कलीसिया, गिर्जे या देश के ऊपर आधारित नहीं होगा यह इस परकार की बाते हैं आज हमारे देश के अंदर सीमा तक व्यापत हो चुकी हैं कि सब में अधिक आत्मिक समझे जाने वाले लोग भी इससे प्रभावित हो चुके हैं आप उन आत्मिक इस तरी पुरुशों से मिलिये तो पाएंगे कि उनके हिर्दियों की गहराएं में कहीं कोई कमी घटी है पिछले कुछ सक्ताहों में माएं इसी परकार की इस्थियों से घुजरा हूँ और मुझे ऐसा ही अनुवा हुआ है मैंने जिन मनश्यों के बारे में सोचा था कि वे अत्यांत आत्मिक जन हैं मैंने पाया कि वे दुनियावी चीजों के प्रती अधिक जोड देते हैं वे यह कहते पाए गए कि परमेश्वन ने हमें शिरीमान वगरा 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 दिये हैं जो बहुत बड़े व्यक्ति हैं इस इस किसम की बाते करते हैं आप ऐसा कहकर धोका दे रहे हैं दुनियावी बहुत इक चीजें जो देखने में बड़ी हैं हमेशा परमेश्वर की इच्छनुसार नहीं मिलती परमेश्वर पापी और धर्मी दोनों पर समान रूप से वर्शा करता है आज दुनिया को आवेशकता है कि विश्वास सम्मंदी जूट उसे ना दिया जाए याने आप स्वेम को किसी भ्रम्या धोके में रखकर उसे आत्मिक की संग्या ना दें कई बार विश्वास बड़े अद्बत काम करता है फिर भी वह आत्मिक हिर्दे से उपजा हुआ नहीं होता क्या हमारे प्रभू ने ना कहा था कि उस दिन बहुते रहे आकर मुझ से कहेंगे कि हमने तेरे नाम से यह किया वह किया तब मैं उसे कह दूंगा कि हे कुकं करने वालों मुझ से दूर हो जाओ अधारम किसे कहते हैं? उसे कहते हैं कि आप यह जानते हों की सही क्या है फिर भी आप उसे ना करें परमेश्वर उनसे कहेगा कि मैं तुम्हें नहीं जानता और हम आज ऐसे इस समय में रह रहे हैं जबकि लोग जानते हैं कि सही क्या है मगर जान बूच कर उसे नहीं करते, नहीं मानते आज हमें इस बात की ज़रूरत नहीं है कि हमारे पास धेर सारी भौतिक चीज़े हों हमें बड़े बड़े उंचे गिर्जे या बड़ी बड़ी सभाएं नहीं चाहिए हमें दूरदर्शन या रेडियो के व्यापक माध्यम भी नहीं चाहिए हमें इन चीजों की और अधिक आवशक्ता नहीं है लेकिन हमें आज ऐसे आत्मिक मनुष्य बनने की जरूरत है जिसके पास चाहे एक पैसा भी नहो परंतु परमेश्वर के सम्मुक अतियंत विनर्म वा हलीम हो ऐसे लोग चाहिएं जो तब तक प्रातना में लगे रहें जब तक कि उनकी आत्मा परमेश्वर के गुणों से भर कर संतुष्ट नहो जाए और उनके अंदर एक ऐसी बेदारी जाग उठे जिससे उनके हिर्दे व्यभार और उनके आसपास का वातावरन तक बदल जाए जिसमें वो रह रहे हैं चाहे आपके पास पाओं में एक जोड़ी जूता तक ना हो चाहे आप चीफड़े पहने हों परंतु आपके हिर्दे में अंदर परमेश्वर के लिए कोई मधुर्गीत का रहा हूँ मैं तो इस हालत को दुनिया की समच स दौलत के बजाए पाना पसंद करूँगा इसलिए आप ये नहीं कह सकते कि बहुत एक चीजों की प्राप्ती हमेशा परमेश्वर की आशीशों का चिन है दावद ने प्रवु से कहा था कि उसने दुष्ट लोगों को तेजपात के विर्ष्ट की तरह से फलते फूलते देखा है लेकिन परमेश्वर ने उससे पूछा था कि क्या तू ने उनके अंजाम के बारे में कभी सोचा है इससे कुछ मतलब नहीं कि हम कितने अच्छे वस्ट पहनते हैं या कितना बढ़िया भोजन करते हैं यह सब परमेश्वर की उपस्थती में नहीं जाएगा यह शरी जिसमें हम रह रहे हैं यही नश्ट हो जाएगा चाहे इसकी कितनी भी देखभाल क्यों न करी जाए हाँ मगर केवल आदमी की रूह या आत्मा ही माँ पहुंचे जीबते परमेश्वर की उपस्थती में आत्मा की जो दशा यहां होती है वही उसी दशा में पहुंचती है मगर हम बहुत सी बातों को यूं ही मान लेते हैं हम सोचते हैं कि ऐसा ही होगा क्योंकि हम एक बड़े राष्ट्र हैं इसी परकार महां आहाब और पूरे इसराइल ने समझ लिया था कि ये बहुत सी बातें जो वो मान रहे थे सब उचित हैं उनके धर्मा ध्यक्ष्चों वा परचारकों ने यही कहना चाहा था कि सभी कुछ ठीक है अच्छा है लेकिन उनमें एक जन ऐसा था जो चिला कर उन गलत बातों के वरुद पुकार उठा था क्योंकि उसे पता था कि पवित्र परमेश्वर इन अपवित्र आधूनिक धार्मिक रीतियों से संतुष्ट नहीं हो सकता वैस और ये परमेश्वर आज भी वैसा ही है और हमारे सभी परेतन और काम और बड़ी-बड़ी बातें जिने हम करने की कोशिश कर रहे हैं उनसे परमेश्वर कभी प्रसंद नहीं होगा क्योंकि वै तो पून रीति से पवित्र किये गए जीवन के अलावा और कुछ नहीं देखता हम बड़े-बड़े स्कूल, मंदिर वा आराधनाले बना सकते हैं बड़ी-बड़ी संस्थाइं सापित कर सकते हैं और बड़ी-बड़ी और चीज़ें मना सकते हैं मगर उनसे परमेश्वर तब तक संतुष्ट नहीं होगा जब तक कि परमेश्वर की वेदी पर मनुश्यों की आत्माएं पूर्ण रूप से, पूर्ण रिती से पवित्र बरिदान बनकर न चड़ाई जाएं और लोगों को परमेश्वर के काम के लिए अलग न किया जाए और आज आप ऐसा होते कुछ भी नहीं देख रहे हैं आप देखिए कि हमारी प्रातना सवाएं कितनी कमजोर हैं एक मिनट की प्रातना करके हम फिर सोसे जाते हैं हम देखते हैं कि दिन में एक या दो बार हम ऐसा ही करते हैं बस जबकि हम सब कसूरवार हैं तभी तो हमारे रास्टर का नैतिक पतन हो रहा है हमारे यहां बिली ग्राम और ओरल रावर्ट जैसे अने को लोग हैं लेकिन जब तक अमरीका के हिर्दे में जीवत परमेश्वर की प्यास नहीं जगेगी और हमें जीवत अनुहव नहीं होगा याने जीवते परमेश्वर में जब तक हमारा विश्वास जीवन नहीं होगा तब तक हम यूही अपनी दिमाग पच्ची करते रहेंगे या जैसा कहा जाता है हम दिमागी कसरत में उल्जे रहेंगे हम चाहते हैं कि हम अपना सीना चोड़ा करके और कमीज के कालर खड़े करके सड़कों पर चलें और साथ ही लोग हमें पादरी और दिवे ग्यान का पंड़ित भी कहें हम चाहे दुनिया के सबसे बड़े गिरजे के पादरी बन जाएं और चाहे इतने पादर जन बन जाएं कि कोई हमारी और अंगली न उठा सके लेकिन जब तक हमारे अंदर का आत्मा परमेश्वर के लिए उत्तेजना से ना भर जाए और जब तक अंदर ऐसा कुछ न हो जो उसके लिए बेताब हो जाए तब तक सब बेकार है जिस परकार से हिरनी जल बिन हापती है मेरा हिरदे भी हे परमेश्वर आप के लिए प्यासा है जब तक हमें इस परकार के अनुहव जीवन में नहीं होंगे सब बेकार रहेगा इसलिए कम्यूनिजम या सामेवाद आगे आगे जड़ पकड़ता जा रहा है और सारे नामधारी गिरजे एक साथ एकतरित होकर भी इसे नहीं रोक पाएंगे क्योंकि इसके प्रभावी होने की भविश्यवानी करी गई है लेकिन परमेश्वर अपनी कलीसिया को अलग बुला रहा है इस इस्तरी में एहलिया की तरह की समझ और उसका सम्हान से किस तर था क्योंकि हमारे विवहार ही बता देते हैं कि हम क्या हैं और फिर ये भी था कि परमेश्वर के नभी की देखभाल करने के लिए उसे चुना गया था याद रखिये कि वह इस्तरी यहूदी नहीं बर अन्ने जातियों में से थी दर्ती तप रही थी इसमें संदे नहीं यह इस्तरी एक विश्वासी की तरह से थी क्योंकि हम देखते हैं कि अगर वो ऐसी योग्य नहीं होती तो परमेश्वर अपने बहुश्वर दखता कि देखभाल के लिए उसे कभी नहीं चुनता परमेश्वर अपने नवी को उसके घर कभी नहीं भेजता जो योग्य नहीं हो यह चुनाव उस इस तरी का अपना चुनाव नहीं था वरन यह परमेश्वर का चुनाव था यह उसकी अपनी चनुसार नहीं था वरन यह परमेश्वर की आग्या थी एलिया तो उस नाले में रह रहा था और कवे उसको भोजन खिलाते थे लेकिन ये परमेश्वर की आग्या थी जिसकी अंतरगत कुछ विशेश बात घटनी थी और इसके लिए परमेश्वर ने एक ऐसे विश्वासी को चुना था जिसकी प्रकरती एलिया से मिलती जुलती थी वो एक विद्वा औरत थी और हम सभी जानते हैं कि एक विद्वा औरत को जिसका पती नहो अपने पुत्र को पालने में कितनी मुश्किलातें उठानी पड़ रही होंगी उस देश में वे लोग अपनी खेती पर ही निरभर थे उनके पास हमारे आज की तरह से योजनाए नहीं थी और नहीं जीवी का चलाने के कोई और साधन उनके पास थे वे लोग अपनी फसलों पर ही निरभर होते थे और उस समय उनके अधरम और नैतिक पतन के कारण ही उस देश में सूखा और अकाल पड़ रहा था और लोग भूकों मर रहे थे तब हम देखते हैं और इसमें संदेह नहीं कि उस विदवा इस तरी ने जब अपने खाद सामगरी के बरतन को प्रती दिन कम और कम और कम होते देखा था तो उसने रातों रात प्रातनाएं करी थे और तब एक दिन ऐसी हालत आगई थी कि उस बरतन में एक मुठी से दूसरी मुठी मैदा नहीं बचा था उसके पास बस एक मुठी मैदा ही बचा था मौत उनके घर के द्वार तका पहुंची थी क्योंकि कहीं से भी भोजन मिलना संभव न था पूरा देश ही भूकों मर रहा था और उसकी कुपी में बस एक चमचा भर तेल बचा था और उसके और मौत के बीच में बस उतना थोड़ा सा तेल और मैदा बचा हुआ था इस हालत में वो अपनी प्रातनाओं में और अधिक निश्ठावान हो गई होगी अगर आज सुभा हमारे घर के अंदर मौत आने वाली हो और हम इस बात को जानते हों तो हम अपनी प्रातनाओं में और अधिक निश्ठावान हो जाएंगे मैं सोचता हूँ कि शायद उसने पिछली पूरी रात प्राटना करी होगी क्योंकि एक और दिन बीच चुका था वह अपने तीन या चार वर्शी बालक की पीले पड़े होटों को देख पा रही होगी और अपने शरीर पर भी उबर रही हड्डियों को देख रही होगी जिन से मास अब अलग होता जा रहा होगा और एक मा के नाते ये सब आँखों के सामने होते देखना बड़ी भेंकर बात थी इस पर भी वे परमेश्वर के सामने अपने हाथ जोड कर रात और दिन प्रातना कर रही थी कि प्रभू अब हमारे पास केवल एक मुठी मैदा और एक चमचा तेल ही बच रहा है आप जानिये कि यह एक अजीब बात है काश परमेश्वर इस बात को आपके अंदर गहराई से उतार सके इस तथे को अभी आप आत्म साथ कर सकें चाहे मैं फिर कभी आपको वचन पर चार कर सकूं या नहीं यह है आपके लिए एक संदेश यह सुसमाच चार बन जाए यह बड़ी अईव सी बात है कि परमेश्वर कभी-कभी इसी तरह से काम करता है आप जानते हैं कि जब हम अपने सभी पापों को सुईकार करते हैं और उन से पश्चताब करते हैं और परमेश्वर की बातों को मानते हैं तो हम उस पर विश्वास करते हैं एक इस्तिती जो उसी की इच्छा नुसार होती है हमें उस से गुदर ना होता है कभी ऐसा भी होता है कि हम अपने पापों को सुईकार कर चुके होते हैं परमेश्वर की आग्याओं का पालन शुरू कर चुके होते हैं अपनी गलतियों का सुधार कर चुके होते हैं और वह सभी कुछ कर चुके होते हैं जो हमारी जानकारी में हमें करना चाहिए परमेश्वर की परती एक मांग जो उसने इस बारे में कही थी वह पूरी हो चुकी होती है इस पर भी वो कभी-कभी एक दम खामोश रहता है हमारी प्रात्नाओं का कोई उस्तर नहीं देता मुझे यकीन है कि आज सुभा मैं ऐसे ही लोगों के बीच में बोल रहा हूं जो इस तरह की इस्तिती या इस्तर तक पहुँच चुके हैं और इस परकार की हालत से मैं खुद भी कई बार गुदर चुका हूं जबकि मैंने अपने पिछले जीवन में ज्छाक कर अतीद के प्रिस्टों को उलटकर यह जानना चाहा था कि गलती कहा हुई है और तब इस गलती को खोच कर उसे मान कर मैं प्रभू से कहता कि प्रभू परमेश्वर मैं इसका सुधार कर लूँगा और जाकर मैं वैसा ही करता था और फिर वापस आकर परमेश्वर से कहता कि प्रभु तू जो महान परमेश्वर है अब मेरी प्रात्ना का उत्तर दे अब तो वास्ता में मैंने सभी कुछ तेरी आज्यानुसा ठीक कर लिया है इस पर भी परमेश्वर खामोश रहता लगता कि वो चुपचा बैठा है और यह तब होता जब आप विश्वास पूर वक कहते हैं कि परमेश्वर वही है मगर वो चुपसा बैठा रहता ऐसी इस्तिती में कभी निराश्मत होना क्योंकि यह केवल इसलिए है कि आप उस इस्तिती में भी परमेश्वर के प्रती आश्वस्त रहें मेरा विश्वर यही है कि कुछ भी करने से पहले फिर दे में इस बात के प्रती आश्वस्त हूं की परमेश्वर है और जब आप उसके कहे अनुसार वचन अनुसार उसकी मांग पूरी कर चुकें तब आपको पूरी तरह से आश्वस्त होना है कि परमेश्वर है तब ही विश्वास अपना काम करना शुरू करता है ऐसे समेही विश्वास सजग रूप से जाग उठता है क्योंकि वह जानता है कि परमेश्वर है और आप उसकी प्रती एक आग्या को उसके वचन अनुसार पूरा करते हैं और विश्वास करते हैं कि वह है और तब आपका विश्वास इस्थर हो जाता है वो उसका नाम मुबारक हो विश्वास तब हिल नहीं सकेगा क्योंकि ये बाद सच है कि परमेश्वर उनको जो परिश्रम के साथ उसकी खोज करते हैं उन्हें प्रसिफल देता है ए ब्रैनम टबर निकल काश ये बात आपके हिर्दों में गहराई के साथ बैठ जाए और कभी भी न निकले अगर आपने परमेश्वर की आज्यानुसार सभी कुछ कर लिया है और अपने हिर्दे में उस पर विश्वास करते हैं कि वो है और इस पर भी आपकी प्राटना का उत्तर नहीं मिलता तो जानिये कि वो आपके विश्वास को परक रहा है क्योंकि ऐसा करना उसे अच्छा लगता है आप अपने पापों का इकरार कर चुके हैं और इस बारे में उसकी आग्यानुसार जो करना था वो भी आपने कर लिया है मगर इस पर भी परमेश्वर मानु कामोश रहता है और कोई उस्तर नहीं देता तो याद रखिए कि तब भी आपका विश्वास इस्तर रहना है और उसे यही कहना है कि परमेश्वर है इसके बाद आपका विश्वास पूरी तरह से इस्तर हो जाएगा और बिना ये जाने कि वो उत्तर क्यों नहीं मिल रहा है या मामला क्या है वे मजबूती के साथ काइम रहकर बस यही कहेगा कि परमेश्वर है और पूरी तरह से आश्वस्त रहेगा कि परमेश्वर है याद रखिये तब कि ये इस्थिर्थावा आश्वस्त होना की परमेश्वर है उसके वचन को सक्ते प्रगट करेगा और इस उपर कही परिस्थिती में जब परमेश्वर आपको डालेगा और आप उसमें भी खरे रहे तो वह अपने वचन को आपके संधर में सक्ते प्रगट करने के लिए बाद भे होगा और इस परकार की दशा में कभी भी निराश होकर ये न कहें कि मैं चंगा कभी नहीं हुआ था ओ कमजोर विश्वास को ऐसा कभी न कहने दीजिये अगर आप ने अपने सभी पापों और अपरादों को मान लिया है और परमेश्वर की मांगों को इस बारे में पूरा कर लिया है तो विश्वास एकदम मजबूत और इस्थर अपनी बात पर अडिक खड़ा रहेगा कोई भी बात या इस्तिती से हिला नहीं पाएगी और आप सुनिश्चित हो जाएंगे कि वह है लिखा है जो परमेश्वर पर विश्वास करते रहेंगे वे सामर्थ पाएंगे जो यहा की बाट जो हते हैं वे नया बल प्राप्त करते जाएंगे वे उकावों की नाई उडएंगे वे दोड़ेंगे और श्मित नहूंगे चलेंगे और ठकत नहूंगे जब आपने सबी कुछ उसकी आग्यानुसार पूरा कर लिया है तब परतीक्षा करें आपके विश्वास को तब स्वेम इस्थिर प्रगट करना है अगर आपने परमेश्वर के कहे अनुसार सारे वचन मान लिये हैं और उन सभी बातों पर पूरी तरह से विचार कर लिया है और जो कुछ परमेश्वर चाहता था उसकी चनुसार वैसा ही कर लिया है तब आपका विश्वास ठीक इस्तर होगा कि परमेश्वर है परमेश्वर के प्रती इसी तरह से आश्वस्त होना है आप जानिये कि हमको परखना उसे पसंद है वै आपके विश्वास की प्रतिकिलिया विभिन इस्तितियों में देखना चाहता है कि आपको ये बात पता है परमेश्वर चाहता है कि आपकी प्रतिकिलिया क्या होगी जब आप कहते हैं कि हे प्रभू मैं आप पर विश्वास करता हूँ आप ही मेरे उद्धार करता है मैं विश्वास करता हूँ कि आप ही चंगाई देने वाले हैं मैं विश्वास करता हूँ कि आप ही अपना पवित्वरात्मा देते हैं और मेरी अवशक्ता की सभी चीजें आप ही प्रदान करते हैं और तब आप अपने पापों और अपरादों को सुईकार करते और ये कहते हैं कि परमेश्वर के लिए आप क्या करेंगे अगर वे आपको चंगा कर दे और तब जब की वैसा कुछ नहीं होता तो आप एक डरपोक विक्ती की तरह से पीछे लौट जाते हैं परमेश्वर ऐसे लोगों को नहीं चाहता और नहीं उनसे कोई काम लेता है कोई तरीका ऐसा नहीं है कि वह आपको इस्तिमाल कर सके उसके पास कोई उपाए बाकी नहीं रहता कि वह आपकी प्राटनाओं का जवाब दे क्योंकि वह तो विश्वास को देख कर ही जवाब देता है तब अचानक जवाब पीछे लौट जाते हैं तो वह कोई जवाब नहीं दे सकता लेकिन सच्चा वास्तिक विश्वास महां काइम रहता है और आश्वस्त होता है कि परमेश्वर है वह एकदम सुनश्चित हो जाता है कि परमेश्वर है अगर परमेश्वर आप से आपके पापों को सुईकार करने ही तो कुछ करने को कहते हैं और आप वैसा ही करते हैं तो आपका विश्वास मानो ये कहता है कि परमेश्वर है और तब ये तै हो जाता है कि जो कुछ प्रार्तना में कहा गया है वैसा ही होगा आपकी प्रार्तना को तब पूरा ही होना जरूरी हो जाता है ओ, मैं सोचता हूं कि आप इस तथ्थे को समझने में चुकएंगे नहीं अगर आप परमेश्वर के बारे में निश्चिन तो हो जाते हैं आश्वस्त हो जाते हैं तो वह भी अपने वचन के पूरा होने के लिए आश्वस्त है वह केवल आपको परखने के लिए परतीक्षा करता है कि आप उसमें खरे उतरें और वह वचन को आपके लिए पूरा करें उसने पहले भी कई बार ऐसा ही किया है आईए हम एक दो खटनाओं का अध्यन करें आईए हम उन्हें विरानी बच्चों के बारे में विचार करें उन्हें किसी भी मुरत के आगे नहीं जुकना था परमेश्वर को उन पर पूरा भरोसा था और जब उन्होंने सुना कि उन्हें तेज धतक्ती आग की बट्ती में डाला जाना है तो उन्होंने कहा कि हमारा परमेश्वर इस में से हमें बचाने में समर्द है लेकिन अगर वो हमें नहीं भी बचाता तो अभी हम तुमारे किसी भी बुच के आगे नहीं ढुकेंगे देखिए कि वे परमेश्वर के प्रती पूरी तरह से आश्वस्त थे उन्हें पता था कि वह यहवा है वे जानते थे कि वे प्राथनाओं का उत्तर देता है लेकिन उनके मामले में वह उनकी सुने या नसुने जो होगा वह भी उनके भले के लिए ही होगा अते उन्होंने अपनी बात कही अपने पापों को परमेश्वर के सामने सुईकार किया और मौत को गले लगाने चल दिये जब वे उद्धक्ती भट्टी की ओड जा रहे थे तो वो इस बात के परती आश्वस्त थे कि अगर परमेश्वर उन्हें उसमें भस्म भी होने देता है तो वह उन्हें पृत्थान के समें फिर जिला उठाएगा वे परमेश्वर के बारे में सुनुश्चित थे क्योंकि उन्हें पता था कि परमेश्वर जो भी करेगा उनके भले के लिए ही करेगा जब हम परमेश्वर के प्रती आश्वस्त होते हैं तो वह सब कुछ हमारी भलाई के लिए ही करता है अते उन्होंने अपनी बात निश्चे पूरवक कही क्योंकि वे परमेश्वर के बारे में आश्वस्त थे और वे सीजे उस भट्ती में चले गए और परमेश्वर ने उन्हें उस आग में जाने दिया और बस खामोशी से देखता रहा वह उनकी प्रतिकरिया जानना चाहता था जब उनसे राजा ने पूछा कि जब तुरही फूंकी गई तब क्या तुम उस मूर्ती के सामने जुके थे उन्होंने जवाब दिया नहीं हम नहीं जुके थे यही आपका विश्वास है जो ऐसे समय में भी इस्थर रहता है अच्छा जब तुमने उसे सिजदा नहीं किया तो क्या तुमको मेरा आदेश पता है जी हाँ हम आदेश को जानते हैं मेरा आदेश है कि भट्टी की आग साथ गुना और तेज कर दी जाए और तुम्हें उसमें फैंक दिया जाए क्या अब तुम उसे सिजदा करना चाहोगे नहीं हम नहीं जुकेंगे यह था उनका विश्वास परमेश्वर देखना चाहता था कि उन पर कैसी प्रतिकरिया होती है और परमेश्वर ने कहा कि मैं देखूंगा कि इन हालातों में वो क्या करते हैं तब राजा ने हुक्म दिया इनके हातों और पैरों को बांदो और भट्टी की और ले जाओ और उन्हें भट्टी तक ले जाया गया और तेज धजकती आग उनके सामने थी परमेश्वर अभी भी चुपचाप उन्हें देख रहा था लेकिन वो एकदम आश्वस्थ थे कि परमेश्वर उनके साथ है वे लोग पहले ही अपने अपराद स्विकार कर चुके थे वे जो कुछ जानते थे उसके अनुसार पहले ही सभी कुछ भूल सुदार कर चुके थे अब वो पूरी तरह से आश्वस्त थे कि परमेश्वर है इसलिए वे उस धदकती भट्टी तक चलते चले गए और तब एकदम आखनी छड़ों में परमेश्वर हवा के रत पर बैठा स्वर्ग से उनके पास उताराया और उसने हवा से उन लप्टों को उनके लिए बंद कर दिया उनसे बातें करी और उन्हें शांती दी परमेश्वर आपके विश्वास को उस इस्तिती तक जाने देता है जहां पर उसकी प्रतिकरिया हो सके पुराने नियम में अयूब हुआ है जिसके उपर उस दोश लगाने वाले शैतान ने ये दोश लगाया था कि उसने गुपत रूप से पाप किये हैं लेकिन अयूब जानता था कि उसने कोई पाप नहीं किये है वो जानता था कि उसने जो कुछ किया था उसके लिए परमेश्वर से श्वा मांग ली थी और व्यवस्ता अनुसार होम बली वेदी पर चढ़ाई थी यही परमेश्वर का आदेश और उसकी मांग थी परमेश्वर के वल यही चाहता था कि वो अपने पापों को माने और होंबली चाहे और आयूब यह सब पहले ही कर चुका था और शैतान ने कहा कि एक धनी व्यक्ती है अते मैं इसके उमूट और इसकी भेणे इससे ले लेता हूं और करते करते यहां तक किया कि उसने उसके हिर्दे के टुकडों याने उसकी संतान को भी उससे छीन लिया लेकिन आयूब इस पर भी परमेश्वर के परतीवफदार बना रहा क्योंकि वो जानता था कि परमेश्वर है उसने उससे बातें करी थी तता उसने उसकी इच्छा और आग्या नुसार सारी बातें कर ली थी उसने एक बार फिर से जाच करके यही पाया कि वो सभी होंबली जो चढ़ाई जानी थी वो चढ़ा चुका था उसने ये भी सोचा कि संभव है जब मेरे बेटे और बेटियों ने उससम मनाया था तब शायद हिर्दे में गुप्त में उन्होंने कोई पाक किया हो इसलिए मैं होंबली चढ़ाउंगा क्यूंकि हो सकता है उन्होंने हिर्दे में कोई पाक विचार किया हो उनके लिए इस परकार मैं प्राश्चित करूंगा ए प्रबू जब मनुष्य परमेश्वर के वचनानुसार सभी कुछ कर चुकता है तब वैआश्वस तो हो जाता है कि परमेश्वर उसके साथ है और उसकी प्राटना सुननी ही पड़ेगी क्योंकि उसका विश्वास परमेश्वर को अपनी और खीच लाता है जब आप ऐसा कुछ करते हैं जिसके बारे में सुनश्चित हैं कि मैं सही है और जब आप परमेशवर के वचना नुसार काम कर चुकते हैं जब आप अपने पापों का प्राश्चित कर चुकते हैं और भूलों का सुधार करके समस्त इत्ति को परमेश्वर के सामने रख चुकते हैं तब हमें परवाह नहीं होती कि परमेश्वर इतना खामोश सा क्यूं है बरन यही सोचते हैं कि वे अभी भी परमेश्वर है और वो हमारे विश्वास को दिरण करना चाहता है आपने अपना काम कर लिया है अब वे आपके विश्वास को देखना चाहता है कि इन परिस्थितियों में आप क्या करेंगे या आपकी क्या परतिकरिया होगी अगर आपके लिए प्रार्तना करी जा चुकी है और उसके पवित्र काम के लिए आपका भी शेक किया जा चुका है तो परमेश्वर ये देखने के लिए रुका रहता है कि आपका विश्वास क्या है कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि आप अगले रविवार किसी के पास और उससे अगले रेवार किसी और के पास चंगाई पाने के लिए दोड जाएंगे जो कि आपके शेहर में प्रातना सबा करने आया है या कर रहा है वह आपके विश्वास पर होने वाली परतिक्रिया को देखने के लिए रुका रहता है कहीं ऐसा तो नहीं होता कि आप दूसरे दिन ही पीछे को लौट जाएं और कहने लगें कि मेरी तबिया ठीक नहीं लगती मैं सोचता हूँ कि मैं चंगा नहीं हुआ हूँ इसका मतलब यह होगा कि पहले तो आप प्राटना पंक्ती में आने के योगे ही नहीं है क्योंकि अभी आप जंगाई पाने के लिए तैयार नहीं हो पाए है मतलब यह है कि आपको यह विश्वास ही नहीं है कि वह परमेश्वर है आप कह सकते हैं कि भाई ब्रणम मैं आप से सहमत नहीं हूँ आपका अपना विवहार ही यह बता देगा कि आप क्या है लिखा है कि उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगी अगर कोई स्वेम को मसीह ही कहता है और अब भी शराब और धूमरपान सेवन करता जुआ खेलता और अशलील बाते कहता है और पवित्तर शाष्टर की आदी बातों को सत्य और आदी को सत्य जानता है चाहे वो सुसमाचार परचार ही क्यों ना करता हो यदि वे पुवित्र शाष्त्र का इंकार करता है तो वो अभी भी पापी है वे अभी सही नहीं हो पाया है लेकिन जब आप खुले रूप से ये स्विकार करते हैं कि परमेश्वर आज भी वही परमेश्वर है तदा आपका जीवन उसके हाथ में पूरी तरह से रहता है और आप कहते हैं कि प्रभू मैं माटी हूँ तु कुमार है तब जो चाहे उस से मांग सकते हैं तब विश्वास ज़रा भी इधर उधर ना होगा और इस तर द्रण बना रहेगा हालांकि हालाद बहुत बार इधर उधर होते रहेंगे लेकिन विश्वास ज़रा भी नडिक सकेगा क्योंकि आप आश्वस्त हो चुके होंगे कि परमेश्वर है और अगर परमेश्वर है तो वो अपने वाइदे को पूरा करेगा वो ऐसा नहीं कर सकता कि कोई वाइदा करे और फिर उसे तोड़ दे अगर वो परमेश्वर है तो उसे अपने वाइदे को पूरा करना जरूर है ओ मुझे ये बात बात च्छी लगती है कि वो अपने वाइदे को पूरा करने के लिए बात दे है अयूब अपनी होम बनियां चड़ा चुका था और जो उसे करना था वो कर चुका था उसे मालूम था कि वो सही है और मानो कि उसके पास दूसरे गिर्जों के लोग आए और उससे कहने लगे अयूब तू मान ले कि तू पापी है क्योंकि अगर तू पापी न होता तो परमेश्वर तुझे यू दंड न देता लेकिन अयूब ने उत्तर दिया मैं अपने पापों का प्राश्चित कर चुका हूँ और परमेश्वर के समुक होम बली चुड़ा चुका हूँ मैं पापी नहीं हूँ उसे पता था कि वो कितने सही मार्क पर है तब उसकी इस्ति और भी खराब होती गई और जितनी बिगड सकती थी उतनी ही बिगड गई सारी कोशिश यही थी कि आयूब को नीचे लाया जाए और ऐसी इस्तिती में पहुचाया जाए कि वह परमेश्वर का इंकार कर दे और हुम बली चड़ाने के परभाव से इंकार कर दे जिस छणभी आप अपने प्राश्चित के बारे में जो आपने परमेश्वर के सामने किया है उने विचार करना शुरू करते हैं तभी आप की कमजोरी प्रगट होती है और परमेश्वर के प्रती संदे ही प्रगट हो जाता है अगर आप परमेश्वर से कुछ मांगें और साथ में संदेह भी करते रहें तो आप शक्की कहलाएंगे विश्वासी नहीं अयूब को पता था कि वो कहां खड़ा है और उसके विश्वास की बुनियाद पकी थी इसमें आश्चारे नहीं कि कभी प्रूट ने जीवन के अंतिम छणों में ये पंक्तियां कही मसीही रूपी पकी चटान में खड़ा हूं बाकी सभी स्थान खोकले है अयूब अपनी उसी चटान पर खड़ा था वे प्राइश्चित कर चुका था उसकी अपनी प्रिय पत्नी तक ने उसे छोड़ दिया था जब उसका स्वास्ते बहुत बिगड़ गया और सारे शरीर पर फोड़े निकलाए थे तब उसने अपने शरीर को नोच डाला और अपने जन्म के दिन को कोसा और उसने कहा कि काश सूरज न निकले और रात को चंद्रमा अपना प्रकाश देने नाए उसकी पत्नी ने उससे कहा था अयूब तुमारी देशा कितने देन ये हो चुकी है क्यों ना तुम परमेश्वर को कोसो और मर जाओ अयूब उसे यही कहता था तु मूर की इस तरी की तरह बात कर रही है अयूब आश्वस्त था कि परमेश्वर है और वह उसे हूं बली चढ़ा चुका है और मैं ये सब सोचकर भक्तिभाव से भर उठा हूं अयूब को पता था कि वो परमेश्वर की आग्यानुसार जो करना था वो सब कर चुका है और बात यहीं खत्म होती है परमेश्वर उसके विश्वास को परक रहा था वह आपके विश्वास को भी परकेगा और मेरे विश्वास को भी परकेगा पैरा 72 स्टार्ट्स हीर जब हम उसकी मांगें पूरी कर चुकते हैं तब उसकी परतेगिया हमारे विश्वर में पूरी होती है यह पश्चाताब करो और तुम मैसी परती है अपने पापों की शमा के लिए यह मसी के नाम में पित्मा लेते हैं तुम बवित्तरा आत्मा का दान पाओगे और अगर तुम में कोई रोगी हो तो कलीसिया के प्राचीनों को बलाए और वे प्रभू के नाम से उस पर तेल मलकर उसके लिए प्राथना करें और विश्वास की प्राथना के द्वारा रोगी बच जाएगा और प्रभू उसको उठा कर खड़ा करेंगा इससे सभी मामला निमट जाएगा इसलिए तुम आपस में एक दूसरे के सामने अपने पापों को मान लो और एक दूसरे के लिए प्राथना करो आपने परमेश्वर की मांगें पूरी कर ली हैं विश्वास करने वालों में ये चिन होंगे वो मेरे नाम से दुष्टात माओं को निकाल देंगे और अन्यान ने भाशाएं बोलेंगे अगर वो सांपों को उठा लें और विशाली चीजें भी पी जाएं तो उन्हें कुछ हानी ना होगी अगर वो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो रोगी चंगे हो जाएंगे यहीं सभी मामला तै हो जाता है परमेश्वर के प्रतिया श्वस्त रहिए अपने हिर्दे में पूरी तरह से सुनिश्चित कीजिए कि आप इस बात पर विश्वास करते हैं कि यह परमेश्वर का वचन है अयूब ने यही किया था उसकी पतनी ने पूठा था कि तू परमेश्वर को कोस कर मर क्यों नहीं जाता क्यों अपनी इस्थि बद से बदतर करता चला जा रहा है इस परकार से शैतान आपको ऐसे ऐसे विचारों में उल्जाना चाहता है अरे तुम में तो कुछ भी अंतर नहीं आया तुम वैसे ही बीमार हो जैसा प्राट्चना करते समय थे जब अन परचारकों ने तुमारे लिए प्राट्चना करी तब तुम जैसे थे वैसे ही अब भी हो पहली बात तो यह है कि वो परचारक ही सही मार्क पर नहीं है सवाल उस परचारक का नहीं है असली बात तो आपका विश्वास है जो आप जीवते परमेश्वर के परती रखते हैं परचारक क्या है इससे कुछ मतलब नहीं मतलब इससे है कि परमेश्वर क्या है वाइदे परचारक ने नहीं किये थे वाइदे परमेश्वर के है अब ये बात प्रचारक के उपर नहीं है वरण ये मामला परमेश्वर पर निर्भर करता है और इस पर निर्भर है कि आप किस सीमा तक परमेश्वर पर विश्वास करते हैं कि वो है इसलिए परमेश्वर के प्रति पूरी तरह आश्वस्त हो ये और पूरी तरह निश्चिंत रहिए कि वो है और वह उसका वचन है और परमेश्वर अपने वचन में है आयूब ने अपनी पत्नी से कहा तू मूर्क औरत की तरह से बोल रही है अरे प्रभू ने दिया था उसी ने ले लिया उस प्रभू का नाम मुबारक हो अयूब एक दमाश्वस्थ था कि परमेश्वर है और जो ही अयूब ने वैसा कहा गरजन हुई और बिजली कड़कने लगी परमेश्वर तब दरश्चे में आ गया और ऐसी इस्तिती उसे स्वैम ही बुला लेती है परमेश्वर इससे पहले काफी समय तक खामोश बैठा सब कुछ देखता रहता है आज भी वो यही कर रहा है वो इन नरकी और जाने वाले अमरीकी लोगों और गिर्जों के पाखंडी लोगों को देख रहा है मैं करोधित नहीं हूँ मगर पाप हर उस व्यक्ती को करोधित कर देता है जिसके संबंद परमेश्वर के साथ ठीक है मैं इस देश से और इसके लोगों से गुस्ता नहीं हूँ लेकिन मैं शैतान के ऊपर क्रोधित हूँ जिसने लोगों को अंधा बना रखा है जो इन अंधे पादरियों और पर्चारकों को मनशों के द्वारा बनाएगे धार में किसे धान देता है आपको वास्ता में नया जनम पाना जरूरी है तभी परमेश्वर अपने वचन को पूरा करेगा उसकी सेवकाई शुरू करने से पहले ये देखना है कि उसके लिए परमेश्वर की बुलाहट है या नहीं आपको ये बात निश्चित रूप से पता होनी चाहिए कि वह वेक्ती परमेश्वर की और से है लिका है कि वह भक्ती का भेश तो भरेंगे पर उसकी शक्ती को ना पहचानेंगे वे निर्धन विद्वा इस तरी जानती थी कि यह सब परमेश्वर की तरफ से है जो जो उसके मैदे का बरतन खाली होता जा रहा था प्रति दिन कम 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 हो रहा था और इस्थि बद से बत्तर होती जा रही थी लेकिन परमेश्वर ऐसा होने दे रहा था क्योंकि ऐसी इस्थिति में जाने देना उसे अच्छा लगता है वो यह पसंद करता है कि आपके विश्वास को परखा जाए और देखा जाए कि तब आप कैसा विवहार करते हैं वह उस समय आपकी इस्थिति को और भी देनिय होने देता है जब आपके लिए प्राटना करी जा चुकी हो तब वो कहता है शैतान अवा और इस जन की परिक्षा ले मैं जानता हूं कि ये मुझ पर विश्वास करता है वो कहता है कि उस व्यक्ति की परिक्षा लो मैं जानता हूं कि उसने मेरे वचन गिरन कर लिये हैं क्या परमेश्वर आपके बारे में ऐसा कह सकता है उसने आयूब के बारे में ऐसा ही कहा था कि तू जो चाहे उसके साथ करना मगर उसके प्राणों को मत छूना क्योंकि वो मुझ से प्रेम करता है मुझे ये पता है उसने मेरी सबी मांगे पूरी करी हैं उसने होम बलियां चढ़ाई है और जो जो मैंने करने को कहा था वही किया है वहे इस पर विश्वास करता है अगर तू अब चाहे तो उसे देहकते अंगारों पर लिटा दे शैतान ने आयूब से उसका सब कुछ चीन लिया था मगर परमेश्वन ने उसे उसका दो गुना लोटाया हाँ परमेश्वर ऐसा ही करेगा वह हमारे विश्वास की परिक्षा लेता है कि क्या हम वास्ता में विश्वास करते हैं कि वह परमेश्वर है इसमें संदे नहीं कि उस इस्तिली ने बार बार प्रातना में कहा कि मैंने निरंतर प्रातना करी हैं मैं जानती हूँ मैं जानती हूँ कि मैं एक अयोगे और अन्ने जातियों में से हूँ याद है कि येशु ने पुवित्र शाष्टर में उस औरत के बारे में यू कहा है क्या एलिया के समय में और विद्वा इस्तरिया नहीं थी परंतु वह उस एक विद्वा के घर भेजा गया और वह अन्य जाती में से थी उसने कहा मैं प्राथना कर चुकी हूँ और हो सकता है कि उस अंतिम रोटी के टुकडे को देखकर मौत उसके घर के द्वा से अंदर की और आ रही हो बस एक टुकड़ा उसने और उसके पुतर ने खाना था और उसके बाद वो दोनों मर जाने वाले थे मैं उस औरत को राद भर प्राथना में लगे हुए देख पा रहा हूँ तेज गरम हवा चल रही है दर्ती में दरारें पड़ चुकी हैं और सड़कों पर लोग चीख पुकार मचा रहे हैं ऐसे में वो अपने पुतर पर एक नदर डालती हुई घर से बाहर निकली उसने बच्चे के छोटे से फटे पाई जामे को देखा जिसमें से छोटे छोटे पाउं बाहर ज्हांक रहे थे उसने अपने जुरीदार हातों को देखा वै हताश सी घर में बेचैनी से टहलने लगी लेकिन उसने यही कहा कि मुझे मालूम है कि परमेशवर है मैंने अपने पापों का प्राईश्चित कर लिया है और परमेशवर की आग्यानुसार सभी कुछ पूरा कर लिया है और मैं अपने पुत्र का जीवन माग रही हूँ ताकि प्रभू की महिमा होवे परमेश्वन ने उस पर दिर्श्टी करी रात में जब वो इस तरी प्रातना कर रही थी बाकी लोग बड़े बड़े निर्थे जेवनारों में लगे थे लोग अपने को आज के दूर दर्शन कारे किरम जैसे आयोजनों के लिए तैयार कर रहे थे वे दुनिया भी मामनों में व्यस्ट थे लेकिन अकेली वो इस तरी ही प्रमेश्वर की सहवागिता में थी दिन निकलाया था और उसने सोचा कि यह बेचारा बच्चा सारी रात कुछ खाने के लिए चिलाता रहा है मैं इस एक मुठी मैदे से क्या करूँ आप जानते हैं कि वह अन येश्व मसी का परतीक था पवित्र शाष्टर का कोई भी विद्यारती इस बात को जानता है कि मसी ही अन बली था और उस अन बली को विशेश परकार की खुर्दरी चीज से इस परकार से पीसा जाता था कि आन आज का परतीक दाना समान आकार का बन जाए क्योंकि येश्व मसी कल आज और युगान युव एकसा है और परती एक विश्वासी इसी बात पर विश्वास रखता है और इस पर निर्बर करता है आपके पास चाहे अपना पुराना थंडा पड़ा आपचारिक धरम घ्यान हो चाहे तो आप उसे मानते रहें मगर मैं तो यही विश्वास करता हूँ कि येश्व मसी कल आज और युगान युव एकसा है मैं तो नास्तिकों के मद्ध में अपने विश्वास पर टिका हूँ मैं आज भी यही विश्वास करता हूँ कि वो कल आज और युगान युव एकसा है उस खुर्दरी चीज से अनबली के दानों को एकसान बनाया जाता था क्योंकि वो कल आज और युगान युव एकसा है वै आज सुभा भी वही परमेश्वर है जो तब था वै हमेशा एकसा रहेगा अनबली का यही अर्थ है और तेल का अर्थ पवितरात्मा है जैसा कि हमें यहे स्किल चार और अन्य पदों से पता चलता है यही कारण है कि हम तेल से अभी शेक करते हैं याने आत्मा से अभी शेक किया जाता है यह कैसे है संत यहुना चार में कहा गया है कि पता आत्मा और सचाई से भजन करने वालों को ढूंडता है येशु मसी सचाई है और वही अन्य बली था और तेल आत्मा था और आत्मा सचाई के साथ मिलकर कुछ ना कुछ विशेश अवश्य करेगा इन दोनों को मिला जीजिए और आत्मी भोजन बन जाएगा और आपका विश्वास कहा है जब परमेश्वर का वचन परचारा जाता है और वह सरल और सहचता से दिया जाता है हाना कि उसमें येशु मसी का लाज और युगानियु के एक साहे वाली सामर्द भरी होती है और ये वचन अन्यवली के रूप में जवाब पाते हैं तो आपको इसमें अपना अपनी आत्मा रूपी तेल मिलाना होता है चाहे ये थोड़ा सा ही हो मातर एक मुठी ही क्यों ना हो मगर ये वास्त्विक होता है अब ये तेल मिला अन्किस के लिए तैयार किया गया है ये सलीब के लिए है ये आत्म बलिदान के लिए है यही वो बात है जो आपको करनी है जब वचन परचार किया जा चुकता है तो अपनी आत्मा उसमें मिलाएं तब ये आपके लिए आत्म बलिदान बन जाएगा और हर एक पीड़ा परती एक बीमारी परती एक उस बात को नकार देगा जो वचन के विरुद है और यह परमेशर के वचन को थामे रहेगा तब आपका डाक्टर चाहे यह है वह है या कुछ भी कहे उससे जरा भी अंतर नहीं पड़ेगा आप इसी पर अडिक खड़े रहेंगे क्योंकि परमेशर ने ऐसा ही कहा है जब अन्य रूपी वचन आपके पास आए तो आपके पास जो आत्मा रूपी तेल है वह है इसमें मिला दीगी अब मैं एक आवाज सुन रहा हूँ अब दिन थोड़ा सा निकला ही है एक शब उसे सुनाई दिया कि उटकर बाहर आंगन में जा और दो लकड़ी बीन ला क्या आपने ध्यान दिया कि पवित्र शाष्टर बताता है कि दो लकड़ी उसे चाहियें थी याने दो लकड़ी का अर्थ है सलीब उस इसरी के पास मैदा और तेल हैं मगर अब उसे उनका उप्योग करने के लिए कहा जा रहा है चाहे आपके पास कितना ही मैदावा तेल हो आपको जरूर थे उस पर काम करने की उसको परियोग करना है दो लकड़ी उसे आत्म बलिदान करना है पुराने समय में आग जलाने के लिए दो लकड़ी उसे अच्छी कोई विदी नहीं थी एक लकड़ी को दूसरी के उपर जब आप क्रॉस करके रख देते हैं और आग लगाएंगे तो उनके दोनों सुरों पर आग सुलगेगी रैड इंडियन लोग भी इसी परकार से आग जलाते हैं मैंने खुद भी पूरी पूरी रात इसी तरह से आग सुलगा कर काटी है लकड़ी का लठा लेकर उसे एक दूसरे पर क्रॉस करके रखकर आग जलाईए और थोड़ी थोड़ी जिरवाद दोनों को आग एको खितकाते रहेए आग सुलगती रहेगी पवितर शाष्टर में बताया है कि उसे दो लकड़ी चाहिए थी और यह सलीप का प्रतीक थी उसे शब सुनाई दिया कि बहर आंगन में जा और दो लकड़ी लेया और उसी समय उस पहाड पर एक शब्द का गरजन उस नभी के लिए हुआ और उससे कहा गया जिस नगर में जाने की आगया तुझे दी गई है उस नगर में तू जा ए प्रभू दोनों ने परमेशर की आगया का पालन किया था कुछ ना कुछ विशेश घटित होना ही था दोनों हुक्म मान रहे थे अगर प्रचारक के प्रचार किये वचन को कोई मनुश्य गिरहन करे उस पर विश्वास करे और उस पर अमल शुरू कर दे तो कुछ खास जरूर घटित होता है तब अगर आप पापी हों तो आपका उद्धार हो जाएगा यदि बीमार होंगे तो चंगे अवश्य हो जाएंगे क्योंकि परमेश्वर का ऐसा ही वादा है अगर हम उसके प्रती आश्वस्त हो जाएं जब हम पूर्टिया आश्वस्त होते हैं तो वही परमेश्वर है तो निश्चत रूप से उसे अपना वचन हमारे लिए पूरा करना ही होता है एलिया को आदेश दिया गया था कि उस शहर को तु जा वहां मैंने एक विद्वा इस तरी को आग्या दी है कि वह तुझे खिलाए उस भविश्य द्वक्ता के सामने तब एक दर्शन उभराया था और वह उटकर चल दिया वो चला जा रहा था पता नहीं कहा जा रहा है कोई बात नहीं वह तो हुकम मान कर चला जा रहा है उधर उस इस तरी को नहीं पता था कि वह लकड़िया कहा मिलेंगी मगर दो लकड़िया दालान में ही कहीं थी वह औरत बाहर आंगन में जाने के लिए चल दी उसने चारों और देखा और कहा ओ, कितनी गर्मी है सड़क पर से शोर आ रहा था, वहां रात बर घूमने वाले शराबी लोग बाते करते आ और जा रहे थे कि किस तरह से उन्होंने रात को शराब पी थी उसने सड़क पर दिर्श्ट्री डाली और कोई लकड़ी महाँ पड़ी नहीं दिखाई दी फिर उसे एक लकड़ी याने सलीब का एक भाग मिल गया, आत्म बलिदान करने वाली सलीब का एक भाग उसे मिल गया फिर उसे दूसरी लकड़ी मी मिल गई और जब उसने उसे उठा लिया तो सलीप पूरी हो गई ओ ये कितना दुखित दरश्चे रहा होगा क्योंकि उसके दौर पर मिर्त्यू खड़ी थी उसे और उसके पुत्र को उस रोटी को खा कर उसके टुकड़े को खा कर फिर मर जाना था बस इतना ही था और कभी कभी ठीक निराशा के बीच हमें उसकी आवाज सुनाई देती है जब उसने वो दूसरी लकड़ी उठा ली और वापस जाने के लिए मुड़ी तब ही बाहरी दौर से आवाज आई कि मेरे लिए एक बरतन में थोड़ा प्तानी पीने को लेया उस औरत ने तब हातों में दोनों लकड़ी को थामें पीछे मुड़ कर देखा जबकि उसका मैदा और तेल गुना आटा तयार था उसने सोचा था कि वह इन दोनों को मिला कर तयार करेगी यह वैसा ही है कि वचन और आत्मा एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं फिर इस मिले हुए अन को आत्म बलिदान की सलीप पर चड़ाया जाता है ताकि जो कुछ आपने परमेश्वर से मांगा है उसके विरोध में भी जो भी संद्ध है उगजे उसे नकारा जा सके यह ठीक है और अपने सोचा था कि मैं इसे तैयार करके इन दोनों लकड़ियों पर पका लूँगी और तभी वो आवाज सुनाई दी मेरे लिए एक पात्र में थोड़ा जल्लेया वह देखती है कि एक मनुश्य द्वार पर जुका खड़ा है एक गंजे सिर का पतले चेहरे का दाड़ी वाला मनुश्य जो भेड की खाल का पटू का लपेटे है द्वार पर से ज्छांक रहा है देखने में लगता था कि वह एक दयालू सा भला विर्द मनुश्य है इस्तरिन ने सोचा माई उसे अपने जल में से पीने को जल दूंगी जीवन का जल जिसे आप किसी को भी कहीं भी जा कर देना चाहेंगे किसी को भी जीवन की बातें बताना चाहेंगे उस इस्तरिन ने कहा श्रीमान एक ठड़ रुकिए अपने हाथ में लकणिया लिए वो वापस चल दी और उस आदमी की आवाज फिर गुझी ना केवल जल बरन मेरे लिए एक रोटी का टुकडा भी लिया जीवन का जल जीवन की रोटी क्या ये रोटी का टुकडा उसका जीवन था जी हाँ क्योंकि उसके समाथ होते ही उसको मरना पड़ता उससे कहा गया कि अपना जल वा रोटी मुझे दे यहां क्या पाट सीखते हैं क्या सबक पाते हैं यही कि पहले तुम परमेश्वर के राज़ी की खोच करो तु बाकी चीज ने तुमें खुद मिल जाएंगी उससे कहा गया था कि मुझे थोड़ा सा जल वा रोटी का टुकडा खाने को दे तब बहुत उदास हो गई मैं सुन सकता हूं कि उसने कुछ यूही कहा होगा मैंने जितने मनुष्य देखें आप मुझे उनसे भिन लगते हैं मैंने औरों से अधिक आपको अपने कही बात के लिए दिर्ण और आश्वस्त पाया है लेकिन मेरे पास तो बस मुझे पर मैदा वा एक चमच तेल ही बचा है जिसको गूंद कर मैं इन दो लकडियों पर पकाने जा रही हूं फिर उसे मैं और मेरा बेटा खाएंगे और फिर मर जाएंगे क्योंकि मेरे पास इसके अलावा कुछ और नहीं बचा है उसके बाद क्या हुआ हम क्या सुन रहे हैं उससे कहा गया कि पहले मेरे लिए रूटी लेया याने परमेश्वर पहले है कुछ बात नहीं कि कौन क्या क्या रहा है परस्तिती क्या है चाहे कितनी भी निराशा जनक इस्तिती क्यों नहो पहले परमेश्वर है उसके वचन को मानना पहली बात है डॉक्टर कहते हैं कि आप चंगे नहीं हो सकते मगर परमेश्वर का वचन पहले है मैं तो बहुत पापी हूँ यविचारी हूँ जवारी हूँ शराबी हूँ कोई बात नहीं परमेशर के वचन को पहले दरजे पर रखें चाहे तुम्हारे पाप लाल रंग के भी हो तो भी वो हिम से सफेद हो जाएंगे चाहे वे काले बद्नुमा रंग के भी हो तो भी उन की नाई सफेद हो जाएंगे पहला दरजा परमेशर का है उससे कहा गया कि जाकर पहले मेरे लिए रोटी ले आ याने आपके पास जो कुछ है पहले उसे परमेश्वर को दे क्या आप अपना सब कुछ परमेश्वर के हाथों में सौंपने को तयार है मैं मेरा जीवन मैं जो आप पचास वर्श का हूं परमेश्वर पूछ रहा है विलियम ब्रेणम क्या तु ये सब मुझे सौंपने को तयार है तुम छोटे बच्चो क्या तुम अपना जीवन मुझे देना चाहते हो क्या तुम तयार हो क्या तुम ऐसा करते हो बीमारो क्या तुम मुझे पहला दर्जा दो उस ओरत से कहा गया था कि पहले मुझे एक रोटी का टुकड़ा और चल दे उस ओरत ने उस मनश्री की ओर देखा तब उसके अंदर से किसी ने कहा कि इस आदमी की बातों में वजन है प्रभाव है परमेश्वर अपनों को पहचानता है मेरी भीने मेरा शब पहचानती है वह जानती है कि अमुक बात वजनानुसार है या नहीं ठीक है या गलत है वह हुक्म मानने को मुड़ी यही वह बात है जो आपको करना है और जब वो उस नभी के वचनों का पालन करने को मुड़ी तो स्वरक से एक गरजन का ऐसा शब्द हुआ ऐसे शब्द को सभी मनुष्य सुनने को मुड़ कर देखते हैं क्योंकि भविश्य दखता कि आवाज में ऐसे गरजन का शब्द होता है जिसे परती एक पापी जन्ब बीमार सुनने को लालाइत होता है नभी कहता है यहुआ यू फरमाता है किस परकार हम इन शब्दों को सुनने को बेकरार हो जाते हैं तरह से लोग मेरे मार्ग में मुझे पकारते हैं और कहते हैं यहाँ यह मेरे बेटी मेरा बच्चा यह मेरा अमक अमक जन्बीमार है कुछ वचन कह दीजिए मगर आप कुछ कैसे कह सकते हैं जब तक परमेश्वर ही मुँ में वचन न डाले अगर आप कहेंगे तो यह आपकी अपनी बात ठहरेगी मगर लोग तो खुदावन खुदा यू फरमाता है वाला वचन सुनने को बेताब रहते हैं तब वो यक्ति घर के बाड़े के अंदर आगया क्योंकि उस इस्तरी ने उसकी बात मान ली थी और तभी निराशा की परद तूट गई उस मनुष ने नभी ने कहा खुदावन खुदा यू फरमाता है कि जब तक यहुआ परमेश्वर धरती पर जल ना बरसाएगा ना तो तेरे घड़े का मैदा कत्म होगा और ना कुपी में तेल चुकेगा आ यह कैसा बड़ा इत पिनान दिया गया उसने रोटी बनाई और भवश्य दुखता के पास ले आई फिर वो भीतर गई और अपने बेटे और अपने लिए भी रोटी पकाई और उन्होंने भर पेट खाया और काफी अधिक मातरा में बच भी रहा वह सब कहां से आया यह खादान ने वहां कैसे पहुंचा वह ग्याने गिरीती पर मुझे बताईए कि भोजन वहां कहां से आया वह तेल उस कुप्टी में कहां से आया उस बरतन में तेल कैसे भर गया हर एक सुबा वह उस बरतन में से सारा मैदा जब ले ले लेती थी और तेल भी तो बरतन खाली हो जाते थे बरतन खाली होते थे मगर जब वो फिर से और मैदा और तेल लेने के लिए जाती थी तो वह वहां मौजूद होता था यह सब कहां से आया था परमेश्वर को उसके वचन के अनुसार गन कीजिये और उसके पटी आश्वस्त रहिये वहत और रच गता है हो सकता है आपकी सेहत खराब हो चुकी हुआ आपकी सभाविता खत्म हो चुकी हुआ परमेशर के परती हिश्वास और भरोसा रखिये उसके वचनानुसार उसे थामे रखिये निराशा जनक अजनक नहीं लगेगी अगर आप उसके वचन को थामे रहें और पूरी तरह से आश्रास तो हो जाएं के वो परमेशर है मैंने जर्मणी में एक बार एक चित्र देखा था जो हमेशा मेरे जहन में उबरता रहता है एक जर्मन चित्रकार ने वो चित्र बनाया था और उसका शीर शक था बादलों का देश और जब आप उसे दूर से देखेंगे तो वो आपको बड़ी भ्हेंकर निराशा का वातावर सापरतीत होगी बस बादल ही बादल एक दूसरे से जुड़े से दिखाई देते थे अगर आप उसे थोड़ी दूर से खड़े होकर देखें लेकिन जब आप उसे अतियंत पास से देखेंगे तो वो एकदम भिन दिखाई देता था वास्ता में वो बादल नहीं मगर फरिष्टों के पंक थे जो फड़ फड़ा रहे थे और प्रभू के लिए कभी कभी निराशा भी ऐसी ही दिखाई देती है जब आप उसे बहुत दूर से देखेंगे तो वो उदासींता और अंधेरे भरी दिखाई देगी लेकिन अगर आप परमेश्वर को उसके वचनानुसार गिरन करेंगे और पूरी तरह से आश्वस्त होंगे कि वह परमेश्वर है और उस हालत को निकट से जाकर देखेंगे तो वह आपको स्वर्गदूतों की तरह से पंक फड़ फड़ाते और गाते नदर आएगी वह इस तरह से थी जिससे परमेश्वर ने कहा था कि वह अपना सभी कुछ उसकी वेदी पर चढ़ा दे ऐसे ही इस विद्वा इस तरह को भी कहा गया वो सकता है आज सुभा आपके लिए भी परमेश्वर की बलाहट ऐसी ही हो आप अपना विश्वास अपना धंग और जो कुछ भी आप में है सभी उसके सम्मुख रख दे और तब तेल और वचन को मिलाकर उसे आत्म बलिदान की वेदी पर चढ़ा दे आप पाएंगे कि ऐसा करने से परमेश्वर आपके पास उतने ही सपस्ट रूप से आजाएगा जैसा कि मैं आपके सामने यहां मंच पर खड़ा हूँ जब हम परातना करने जा रहे हैं तो आप इन बातों की बारे में सोचिए क्या आज आप कुछ मागना चाहते हैं आप वो कोई चीज किसी चीज की जरूरत है क्या आपकी कोई ऐसी जरूरत है जो आप सुम अपने परियतन से इस शादिरिक घशा में नहीं पा सकते is the money so low that you can't pay your rent क्या ऐसा सा है कि पैसा कम है और किराया दिख है चुकाया नहीं जा रहा क्या वच्चों को नए जूतों को खरीदने की अवशकता है और उने खरीदने के लिए आपके पास पैसे नहीं है क्या आपके घर आटा और तेल खतम हो गया है क्या आप अपने पालतूपशों के लिए चारा नहीं खरीद पा रहे हैं और काफी गड़बडी चल रही है याद रखिए कि परमेश्वर का एक वाइदा है क्या आप बीमार है और डॉक्तर आपरेशन करने को कह रहे हैं मगर आप के पास पैसा नहीं है क्या कोई और ज़रूरत है क्या आप पापी है क्या आपकी जरूरत इससे भी बड़ी है और आपको चिंता है कि अगर परमेश्वर आपको आज उठा ले तो आप नाश हो जाएंगे क्या आप विश्वास से पीछे हड़ चुके हैं और परमेश्वर से दूर चले गए हैं? और आप जानते हैं कि आप एक गिर्जे के सदस्से बने हुए हैं, मगर वैसा करना ठीक नहीं है? क्या आपका अपना विवेक आप से कहता है कि वचना नुसार आप ठीक नहीं हैं और उसमें तब्दीली करने की जरूरत है, आपको बदलना है? परमेश्वर के इन वचनों को कंटीडी जाडियों वाली भूमी पर, चट्टान पर या पत्थर से कथोर हिर्दों पर मढड डालिये काश ये वचन, ये वचन के बीच अच्छी जाओ भूमी में गिने अगर आप इमार हैं और डाक्टर कहें कि आप ठीक नहीं हो सकते, आप परमेश्वर से वादा करें कि अपसे जीवन भर आप उसकी सेवा में रहेंगे और आप पुरी तरह से आश्वर से रहें कि वह परमेश्वर है और उसकी आग्यानुसार अपने को चलाएं अगर आपकी कोई जरूर्ट है तो परमेश्वर की और अपने हाद उठाएं और हाद उठा कर जाता हैं कि आप उसके कुछ माग रहे हैं परमेश्वर आपको आशीश दे, आईए हम परात्ना करें ए प्रभू आज सुभा में उतने ही निष्चे के साथ जितना मुझे यहाँ आपने खड़ होने का अभास है यह कह सकता हूं कि इन उठे हुए हातों में से एक भी ऐसा नहीं हैं जिसके बारे में आपको पता नहो क्यूंकि आप परमेश्वर हैं आपने कहा था कि क्या पैसे की दो गौरईया नहीं मिलती हैं तुम इन गौरईयों से कितना बढ़कर हो इन नाशमान उठे हातों को जो आप देख रहे हैं यह आप के लिए कितना महत्व रखते हैं जिन के लिए आपके पतर येश्व ने जान दी है आज सुबा अगर एक गौरईया कहीं गिर जाए तो उससे कितना अधिक ध्यान आप इन उठे हातों को देंगे मैं सोचता हूं कि आज एक पैसे की एक दर्जन गौरईया भी कहीं कोई खरीदना नहीं चाहेगा क्यूंकि उन्हें रखने की परिशानी कोई नहीं उठाएगा मगर आप उन में से प्रतियक का ध्यान रखते हैं उनके शरीर के पंक तक आपके गिने हुए हैं हमारे सर के प्रतियक बाल आपके गिने हुए हैं ए प्रभू हमारी प्राथना का उत्तर दीजिए आज सुभा इन लोगों को आश्रस्त कीजिए कि आप ही परमेश्वर हैं और यह आपका प्रतियात्मा है काश आज के इस चमक धमक वाले ढीले ढाले धरम का प्रभाव लोगों के उपर से खत्म हो जाए यह प्रभाव ना रहे कि लोग जो कहते हैं कि ओह मैं तो अमग गिर्जे का सदस्य हूं परमेश्वर होने दीजिए कि यह बात उनके जहन से गाइब हो जाए एक ही छण में यह लोग अनंत जीवन की जलक को देख सकें और लोग परमेश्वर को जानने के लिए कि वास्तम में क्या है भूके और उसके खोजी हो जाए लोग इस बात के प्रती आश्वस्त हो जाएं कि परमेश्वर है और वह अपने वचन को पूरा करता है और पापी लोगों के लिए प्राटना करता हूं कि वे शिगर पश्चाताब करें और येश्वर मसी के नाम में बप्तिस्मा लेने के लिए तैयार हो जाएं और आपने वाइदा किया है कि आप उन्हें पविस्तरात्मा देंगे प्रभू आपने कहा है कि आप अपनी प्रतिग्या पूरी करेंगे यहां पर ऐसे लोग हैं जो विश्वास से पीछे हट चुके हैं तथा जो निश्चत रूप से जानते हैं कि आप ही परमेश्वर हैं और लोग विश्वास से पीछे बहुत पीछे लौट गए हैं काश वे वापिस आप के पास लौट आएं क्योंकि आपने कहा है कि चाहे तुमारे पाप लाल रंके भी क्यों ना हों वे बरफ की तरह सफेद हो जाएंगे चाहे बेंगनी लाल क्यों ना हों वे उन की तरह उजले बन जाएंगे और यदि यहां कोई बीमार है तो वे इस बात को स्विकार कर सके कि आप ही परमेश्वर हैं और वो आपको अपने वचन पूरे करने हैं आपको अपना वचन पूरा करना ही चाहिए जो यह बताता है कि वे आप पर विश्वास कर रहे हैं और वे उस जीवन की रोटी जो वचन में है उस पर भी विश्वास करते हैं लोगों के लिए पुराने और नए नियम में मसी इसलिए इसलिए है कि वे बता सके कि वे कल आज और यूगान यूगा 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 है काश लोग अपनी आत्मा जो उन में हैं उसे तेल सहित मिलाकर वचन सहित मिलाकर आपकी वेदी पर आकर खड़े हो जाएं लोग ये कह उठें प्रभू मेरे पास जो है वो में ले आया हूं ओ आपको इसका कैसा बड़ा पर्थिभल मिलेगा इससे आप इत्यास के परमेश्वर को अपने लिए उपलब्द कर पाएंगे यहोवा आपके पक्ष में उठ खड़ा होगा और ये देखकर उसका हिर्दे फूला नहीं समाएगा कि एक बच्चा उसकी आग्याएं मानने के लिए तैयार हुआ है वे कहेगा कि मैं ने उसकी परिक्षा ली है और उसने साबित किया है कि वो मुझे प्रेम करता है और मुझे पर विश्वास करता है वह मेरे परतियाश्वस्त है क्योंकि वचन में यू कहा गया है कि परमेश्वर के पास आने वालों को ये विश्वास करना चाहिए कि वो है और अपने खोजियों को वह परतिफल देता है परमेश्वर इस प्रात्ना को गिर्ण कीजिए हम सब कुछ आपको समर्पित करते हैं अब जबकि हम अपने सेरों को चुकाए हैं आप में से जिनकी कोई जरूरत है वो खड़े हो जाए जो अपनी कोई समस्या उसके आगे रखना चाहते हैं वो देखिए कि यदि आप इस बास से आश्वर्ष नहीं हैं कि वही परमेश्वर है तो बेकार है अगर आप पूरी तरह से आश्वर्ष नहीं हैं कि वही परमेश्वर है और वह अपनी परतिग्या को पूरा करके आपको उद्दार और चंगाई आदी जो भी आपकी अवश्कता हो देगा अगर आप पूरी तरह से आश्वस्त हैं कि वही परमेश्वर है तो किर्प्या खड़े हो जाईए अगर आप किसी और के लिए प्रात्ना करना चाहते हैं और आश्वस्त हैं कि वही परमेश्वर है तो खड़े हो जाईए संतों की सभा में अपनी प्रात्ना उसके सामने रखी खड़े ओकर आप इस परकार से कहिए मैं आश्वस्त हूं कि वही परमेश्वर है मैं विश्वास करता हूं कि वही अपने वचन को पूरा करता है तथा मैं अपनी ये बिंती अभी उसके लहु के द्वारा उसके सम्मु कर रख रहा हूं जबकि आप ऐसा कह रहे हैं तो अपने हिर्दे से सभी पापों को एकदम अलग कर दीजिए क्योंकि पाप ही अविश्वास है आप किसी भी गिर्जे के सभस से होंगे मगर मेरा मतलब आपके अविश्वास से है पाप से है आप उसको बलिदान करने जा रहे हैं चड़हने जा रहे हैं आप सलीब के पास आ रहे हैं अब आप अपना सारा विश्वास उसको चढ़हने ला रहे हैं और आप पुरी तरह से आश्वस्त हैं कि वे ही परमेश्वर है और वे आपकी प्रातना का उत्तर देगा अगर आप ऐसा ही सोच रहे हैं तो अपने हाथ उठाईए और ऐसे ही बने रहे है यहां पर लोग अपने मैदा और तेल को गूंद कर लाए है वे इसे तेरी सलीफ के पास लाए हैं जहां परमेश्वर की आग उतर कर उनके हिर्दियों में सुलक जाएगी अगर वे लोग वास्ता में सत्ते निष्ट हैं और उनकी भेंट को भस्न कर गिरहल कर लेगी आप सुएम उनकी बिंती पर प्रकड़ोकर गुपत बातें और प्रकाशन उन पर खोलेंगे आप स्वर्ख से अग्मी रख पर उतराएंगे आप संपून पिर्थी और आकाश को हिला देंगे और अपने लोगों को उनका प्रतिफल देंगे अब यह लोग अपने हाथ उपर उठाए खड़े हैं और यह बता रहे हैं कि उन्होंने अपना सभी कुछ अपनी याचना आपकी वेधी पर विश्वास सही चढ़ा दी है तो जो आकाश और पिर्थी का न्याय करने वाला है तो धरम से न्याय करेगा वास्तम में परमेश्वर अपने वचन को पूरा करेगा आप इन मनुश्यों के दिलों को जानते हैं इस्त्रियों और बच्चों के हिर्दों को जानते हैं हे प्रभू परमेश्वर मैं अपने हाद भी उपर उठा रहा हूं क्योंकि मुझे पता है कि अब मेरी सेवकाई थोड़ा बदल रही है और मेरा विश्वास है कि ये आपकी उड़ से है मैंने आपको आपके सतून में खड़े देखा है मैंने आपको लोगों के हिर्दों के गुप भेद और विचार प्रकट करते देखा है जो एक बार भी घलत नहीं निकले आपने ऐसा अश्चार करम दिखाने का वाइदा तब किया था जब आपने यहां धरती पर ऐसे काम करके दिखाए थे और इसमें आपने मेरी समझ दुनिया में जहां जहां मैं गया पूरी रक्षा करी है मुझे पूरा पता और विश्वास है कि आप ही परमेश्वर हैं और मैं पूरी तरह से इस बाद से आश्वस्त हूं मैं खुद को इन लोगों सही है प्रभू आपकी सेवा में अर्पित कर रहा हूं प्रभू मैं फिर से परचार है तू दुनिया का भर्मन करने जा रहा हूं इसमें हे प्रभू मेरी साहता करें अगर मैंने कभी आप पर अविश्वास किया हो तो प्रभू मेरे अविश्वास और उस पाप को श्मा करें मैं जानता हूं कि आप परमेश्वर हैं और अपने खोच करने वालों को उनका पर्तिफल देते हैं इसी प्रकार से आज प्राइड में नोगों के पापों को भी आपके समुक स्वीकार करता हूं इन लोगों के संदे हैं नोगों की कमजरियां आपके सामने रख रहा हूं ये लोग आपकी और अपने हाथ उठाए खड़े हैं I confess their sins, Lord, in all of our weaknesses. Hey, प्रभू, मैं इन के पापों को सुईकार करता हूं, और हम अपनी दरबलताओं को मानते हैं. Send the Holy Ghost upon us, with a seal of your approval. आप अपनी चासे हमारे उपर पवित्र आत्माँ नहीं देल दीजिये. That you are God and you are here now to receive us and to take us into the high arms and to receive us of everything that we've lost आप तो परमेश्वर हैं और आप यहां पर हमें गिरन करने अभी हमें अपनी बाहों की सुरक्षा में लेने हमारा उद्दार करने तता जो कुछ हमने खो दिया है वे सबी कुछ लोटाने के लिए यहां मौजूद हैं जदे हमें से किसी का स्वास्टे खराब है तो होने जीजिए कि वे शक्त प्रतिशक सिहत बंद हो जाए अगर हमारी आत्माइं बीमार हैं तो होने दें कि वे पवितर आत्मा से भरी छलकती चमकती बन जाएं ताकि हम उने परमेश्वर को समर्पित कर सकें अगर हम में संदेह पाया जाता है प्रभू तो हमें एक बार फिर से वही विश्वास दीजिए जिससे हम पहाड़ों को हटा सकें प्रभू इस प्रात्ना को ग्रण कीजिए हम विश्वास करते हैं कि आप अपने पविश्वास आत्मा को इस भवन में उडेल रहे हैं लोगों के उपर वो चल फिर रहा है उनके दिलों में उतर रहा है ताकि लोग जीवते पर मेश्वर को ग्रहन कर सकें ये हम येश्व मसी के नाम में मांग लेते हैं आमीन My faith looks up to Thee Thou Lamb of Calvary Savior divine Now hear me while I pray Take all my sins away Nor let me ever stray From Thee Do you mean it? Do you receive it? Raise your hand, say I now receive it I mean it क्या आपकी यही इच्छा है क्या आप उसे गिरन करते है अपने हाथ उठा कर कहिए कि मैं अभी उसे गिरन कर रहा हूं While life's dark maze I tread And griefs around me spread Be Thou my God Bid darkness turn to day Why sorrow fears away Nor let me ever stray From Thee Let us bow our head After this stern, hard, cut Message rude and brought out in a rough way But it's the truth यह समचार जो मैंने आपको परचार किया है बड़ा सक्त चुबने वाला और असेनियस आप भले ही लगा हो मगर यह सत्त है And if you humbly believe What you have asked for That you receive Don't you never let nothing Push you from that straight road आपने अपनी प्रात्ना में उससे जो भी मांगा है उस पर विश्वास कीजिए कि वह आपको मिल चुका है और किसी भी इस्तिती को यह अफसर कभी मत दीजिए कि आप इस विश्वास से और सीधे मार्क से हट जाएं Stand right there इसी विश्वास में बने रहिये No matter how much I preach Whatever I do Or whatever any man would do चाहे मैं या कोई भी अन्य परचार आपको कितना भी वचन परचार क्यों न करें कुछ भी क्यों न करें It'll never take effect till you accept it as your own personal property उसका प्रभाव तब तक न होगा जब तक आप उस वचन को अपनी व्यक्तिकत जागीर समझ कर गरन न करें You believe that with all your heart everything that you have desired अगर आपने जो कुछ उस्ते मांगा है उस पर विश्वास किया है तो जान ले कि वो आपको मिल चुकी है If you've confessed your sins God has forgiven you अगर आपने पापों का प्राश्चित कर लिया है तो परमिश्वर ने आपको शमा कर दिया है Don't you never doubt it no more इस पर अबार अधिक संदेह मत करिये If you're a backslider you've been taken back this morning अगर आप विश्वास से पीचे हट चुके हैं तो आज पराश्चित परमिश्वर आपको लोटा लाया है If you need the Holy Spirit then be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins अगर आपको पुश्वर आत्मा चाहिए तो पापों की श्मा के लिए ये सुमसी के नाम में बबतिस्मा लीजिए ये परमिश्वर का वचन है और वैस वचन को किसी गिर्जे संस्ता या किसी के लिए भी बदलने वाला नहीं है बबतिस्मा वचना नुसार ही होना है We got to meet His requirements Not the church's requirements, His requirements That's what we must do We don't understand the truth of the church's and the truth of the church's We must do this He said the prayer of faith shall save the sick if you're sick I've prayed the prayer of faith for you If the church tells us that विश्वास सहीत प्रातना से रोगी चंगा हो जाएगा बच जाएगा तो विश्वास सहीत प्रातना मैं आप के लिए कर चुका हूँ You've prayed it in your own heart and believe it Accept it, stand pat on it It'll have to be that way Nothing can take it आपने अपने हिर्दे में प्रातना कर ली है उस पर विश्वास किया है उसको स्वीकारा है उस पर काइम है तो आप के लिए वैसा ही होना है इसे कोई भी आप से छीन नहीं सकता चाहे परस्तिसी कितनी मी निराशा जनक क्यों ना दिखाए दे आप कहिए कोई बात नहीं यदि मैं अब भी बिमार सा जान पड़ता हूं कोई बात नहीं इससे कुछ अंतर ना पड़ेगा ये तो फरिश्टों के उन पंखों की तरह की इस्तिती है जो आपस में उस चितर में मिले हुए थे ये तो आशीश के रूप में परमेश्वर स्वैम है ये आपको उदास और निराशा जनक नजर आती है तो इसके थोड़ा और निकट जाकर इसे देखिए इसे दुबारा देखिए आप आएंगे कि इस सिती में तो परमेश्वर महां खड़ा है और अपने वचन को आप के लिए पूरा कर रहा है अब जब कि हम अपने सरों को जुकाए हैं मैं सभा को वापिस हमारे सेवादार और भाई नेविल को सौपता हूँ